Welcome to diploma mechanical E-learning. आज हम देखने वाले हैं सब्जेक्ट ECC का एक Numerical जो कि विंटर 2019 का जो पेपर था उसके अंदर आया था। सो ये जो चैप्टर ये जो है वो टिपिकली चैप्टर नंबर थ्री जो है आपका उसके अंदर ये जो था वो क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, ये जो है बेसिकली Welding जो चैप्टर है, ठीक है, उसके ऊपर का ये Numerical है। तो क्या दिया हुआ है? So plate each of size hundred sorry thousand into five hundred into five M M are to be gas cut from the M S plate of two thousand into thousand into five M M. Find gas cutting cost for the following data. आपको डेटा दिया हुआ है, ठीक है, कौन कौन सी चीज़ दी हुई है, तो क्या oxygen consumption, acetylene consumption, cutting speed, ठीक है, वो सारे डेटा आपको दिए हुए हैं। तो सबसे पहले आपको पता है कि सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सो एक ड्राइंग करके आपको जो Welding लेंथ है वो आपको फाइंड करनी पड़े। तो यहाँ पे मैं जो Welding जो हमारा जो एक शीट मेटल शीट है उसका ओरिजिनल डायमेंशन कितना है, 2000, और ये है हमारा 1000, ठीक है। सो हमें कट क्या करना है, तो thousand into five into five, ठीक है। सो, थाउजेंड तो है ही यहाँ पे। सो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, चार हमें कट करने हैं। गैस कटिंग से क्या करने वाले हम, हम कट करें। सो हमारा जो लेंथ है, Welding लेंथ कितनी हो जाएगी, सो Welding लेंथ समझो कि चाहे वो गैस हो, ठीक है, सो आप कितनी बार कट लगाओगे, सो ये जो है, ठीक है, एक बार कितना करोगे आप कटिंग, थाउजेंड एम एम, फिर से आप टू थाउजेंड एम एम और यहाँ पे तीन, ती, तीन थाउजेंड। सो आपके पास बेसिकली चार कंपोनेंट हो जाएंगे, ठीक है। हर एक कंपोनेंट का माप क्या हो जाएगा, 500 hundred M M cross five cross thousand, जो कि हमें रिक्वायरमेंट है। तो अब जो एग्जाम्पल है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे Welding length is equal to three thousand M M, ठीक है। उसको हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो वो हो जाएगा थ्री मीटर, सिंपल। अभी नेक्स्ट देखते हैं जो कटिंग स्पीड है, ठीक है। सो यहाँ पे आपको दिया हुआ है कटिंग स्पीड, कटिंग स्पीड जो है वो है टेन मीटर पर आवर, ठीक है। मतलब एक आवर में उसको टेन मीटर तक Welding कर सकता है। तो हमें यहाँ पे टाइम निकालना है कि कटिंग टाइम कितना हुआ। सो कटिंग टाइम, ठीक है। तो अभी आपको समझ लो कि आपको इक्वेशन नहीं आता, तो आप कैसे इसको इक्वेशन क्रिएट कर सकते हो, बहुत इजी चीज़ है, ठीक है। क्या करोगे आप, सिंपली ऑलरेडी हमने, अ, स्टैंडर्ड टेन तक ये सारी प्रोसेस थी वो ऑलरेडी हमने पढ़ ली है। तो क्या करेंगे हम कि टेन मीटर Welding के लिए उसको वन आवर लगता है, ठीक है। सो तीन मीटर के लिए कितना लगेगा, ठीक है। ये ऑलरेडी हमने ऐसे बहुत से एग्जाम्पल इस तरह से सॉल्व किए हुए। तो हम क्या करेंगे, so three into one upon ten, ठीक है। सो थ्री क्या है हमारा, थ्री है हमारा Welding लेंथ। तो हमें इक्वेशन बनाना है तो इस हिसाब से हम इक्वेशन बना सकते हैं, ठीक है। तो देखो Welding लेंथ अपॉन टेन क्या है हमारा, तो कि कटिंग स्पीड, ठीक है। तो Welding length upon cutting speed, ठीक है। तो इस तरह से भी आप इक्वेशन बना सकते हो, और अगर आपको इक्वेशन याद है तब तो कोई दिक्कत नहीं है। सो Welding लेंथ कितनी है हमारी, तीन अपॉन जो कटिंग स्पीड है हमारी टेन। सो आपको टाइम कितना लगेगा, cutting time will be three upon ten hour, ठीक है। सो यहाँ पे आपको लेबर कॉस्ट दिया हुआ है, that is rupees thirty per hour, ठीक है। मतलब एक आवर के आपको तीस रुपये पे करने। तो आप क्या करोगे, आप निकालोगे लेबर कॉस्ट, ठीक है। सो लेबर कॉस्ट क्या हो जाएगा, तो simple cutting time multiply by cost, ठीक है, जो लेबर का कॉस्ट दिया हुआ है वो। सो कटिंग टाइम कितना है हमारा, three upon ten into thirty, so it will be ten three so nine rupees. ये हम ये आ गया हमारा आंसर वन। तो इनको इस तरह से लिख देंगे, ठीक है। सो लेबर कॉस्ट का काम खत्म हो गया, ठीक है। अब फोकस करते हैं ऑक्सीजन कंजप्शन, ठीक है। क्या दिया हुआ है, फाइव मीटर क्यूब पर आवर। जो ऑक्सीजन कंजप्शन है वो कितना है, five metre cube per hour. So O two मतलब ऑक्सीजन कंज्यूम, कितना कंज्यूम हो रहा है, तो वहाँ पे आपको दिया हुआ है, फिर से देख लेते हैं एक बार, फाइव मीटर क्यूब पर आवर, ठीक है। So five metre cube per hour. So total कितना कंज्यूम हुआ, सो टोटल कंज्यूम जो हुआ, टोटल आवर कितने हुए, थ्री बाय टेन, ठीक है, थ्री बाय टेन आवर हुए, और एक आवर में कितना हो रहा है, फाइव। सो फाइव टू ज़ा, so three by two, it will be one point five metre cube जितना ऑक्सीजन कंज्यूम हुआ। तो ऑक्सीजन का कॉस्ट यहाँ पे आपको दिया हुआ है कितना है, ट्वेल्व पर मीटर क्यूब, ठीक है। मतलब एक मीटर क्यूब का रेट कितना है, twelve rupees. So cost of O two क्या हो जाएगा, so Total consume into cost 1.5 into twelve, ठीक है। तो इसको मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ। अगर इसका आप, अ, मल्टीप्लिकेशन करोगे सिंपल तो आपका आंसर जो आएगा, ठीक है, इसको अगर आपको विदाउट कैलकुलेशन, अ, कैलकुलेटर भी आप सॉल्व कर सकते हो। Fifteen upon twelve, ten, five three ज़ा टू ज़ा सिक्स, सो ये आ जाएगा आपका eighteen rupees. So this is your answer number 2। अब देखते हैं थर्ड नंबर, ठीक है, वहाँ पे बात होती है एसिटिलीन। तो आपको पता है कि एसिटिलीन आप, आप किस तरह से लिखते हो, तो एसिटिलीन आप लिखते हो सी टू एच टू, ठीक है, C two H two consume, कितना कंज्यूम हो रहा है एसिटिलीन, जो कंज्यूम हो रहा है वो है 2 मीटर क्यूब पर आवर, ठीक है, 2 metre cube per hour. So total consume जो होगा वो हो जाएगा थ्री अपॉन टेन, ठीक है, आवर के साथ ही उसको मल्टीप्लिकेशन करना है क्योंकि यहाँ पे अब आवर दिया हुआ है। So three upon ten into two, so two upon five, so three upon five जितना कंज्यूम होगा एसिटिलीन, ठीक है। ओके, सो अभी एसिटिलीन का कॉस्ट हमें क्या दिया हुआ है, so cost of acetylene is rupees thirty per metre cube, मतलब एक मीटर क्यूब का कितना कॉस्ट हुआ, थर्टी रुपीज़। सो यहाँ पे cost of C two H two, ठीक है, सी टू एच टू यानी कि acetylene. So total consume into cost, so three upon five into thirty, so five six ज़ा six into three, it will be also be eighteen rupees. Okay, so number 3 हमें क्या करना है, टोटल कॉस्ट फाइंड करना है। सो टोटल कॉस्ट हो जाएगा सारे तीनों कॉस्ट का समेशन, ठीक है। So cost of C two H two, cost of O two plus labour cost, ठीक है। So eighteen plus eighteen plus nine, so your answer will be forty five rupees. आपको फाइनल आंसर करके नीचे लिख देना है the cost of gas cutting is rupees forty five. तो ये जो Numerical है वो फोर मार्क्स में पूछा था, तो आपको ये जो Numerical है इस तरह से आपको सॉल्व कर देना है। I hope आपको इसमें पूरा समझ आ गया होगा और आपने भी साथ में मेरे साथ कैलकुलेट किया होगा। सो, अब तक आपने हमारी सब चैनल सब्सक्राइब नहीं की हो तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे ही बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं इसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और ये वीडियो आपके फ्रेंड के साथ भी शेयर करना ताकि उन्हें भी ये इस टाइप के जो Numerical है वो इजीली सॉल्व कर सके। Thank you for watching video.